हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है जी आपका? तो SCOTT STORIES के नेक्स्ट एपिसोड में स्वागत है। तो इसमें आज हमने बात करनी है, बात हुई थी हमारी लास्ट टाइम कि ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई होता है, कि किस तरह ट्रेंड्स को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मार्केट अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है या साइडवेज है, ये बात करनी है। बहुत आसान बात है ये भी और बड़ी इंपॉर्टेंट है। ले आओ जी देखें कैसे। अब जिस तरह वो कहता है जी trends can be classified into three major type, मतलब ट्रेंड तीन तरह के हो सकते हैं, up trend, down trend, sideways. अब अप ट्रेंड क्या है? अप ट्रेंड आप समझ सकते हैं कि भाई ग्रीन सिग्नल एक तरह से प्रॉस्पेरिटी कि मार्केट और ऊपर जाएगी। तो अब कब कह सकते हो चार्ट देख के कि अप ट्रेंड में चल रही है मार्केट, क्योंकि एनालिस्ट लोग तो बड़े कॉन्फिडेंस से कह देते हैं। ले आओ जी सुनते हैं। Up trend is classified as series of higher highs, higher high मतलब जैसे ऊपर गया तो अगली बार और ऊपर गया, ऐसे हायर हाई हायर लो, मतलब जब मार्केट नए हाई लेवल और हाई लो भी जो बना रही है वो उच्चतम स्तरों पे बना रही है, उसको हम कहते हैं कि अप ट्रेंड है। दोबारा सुनो, series of higher high higher low. लो देखो एक मिनट, पहले चार्ट देख लो, थोड़ा इजी हो जाएगा। ये देखो मार्केट यहाँ तक आई गई इस लो से, अब नीचे भी आई तो वो लो पिछले वाले लो से काफी हाई है, फिर उसके बाद अगला हाई इस हाई से काफी हाई है, फिर जो नीचे आई तो इस लो से ये हायर लो है, इसे कहते हैं अप ट्रेंड। अब पढ़ो दोबारा, series of higher highs and higher low. मतलब देखो जब मार्केट है, इसकी हम हर लेक्चर में बात करते हैं कि इसने एक डायरेक्शन में तो हर वक्त रहना नहीं है, इसने घूमना है, स्विंग होना है इसने। तो मार्केट जब नए हाई बना रही है, मतलब लास्ट हाई मान लो 180 है, अब अगला हाई 230 का लगता है, और पिछला जो लो था मतलब 180 से जब मान लो उससे पहले जब नीचे कभी आया था तो वो मान लीजिए 160 था। अब 230 से मार्केट नीचे तो आएगी, पर 230 से जब मार्केट नीचे आ रही है, मान लो वो आती है जी 200 में, तो it is higher high and higher low. It is also called as higher top and high bottom formation, इसकी बात करेंगे हम। As mentioned in the below diagram, point three is higher than the point one which was the previous high. अब देखना भी शुरू करें, ये पॉइंट तीन जो है वो पॉइंट वन से ऊपर है, पिछला हाई क्या था पॉइंट वन, पॉइंट तीन उससे ऊपर है, तो ये बोला मेरा क्या हुआ हायर हाई, ये हुआ मेरा higher high. Point five is greater than the point three. अब पॉइंट फाइव जो है वो अगला हाई है, ये पिछले हाई से भी ऊपर है, तो ये अप ट्रेंड के संकेत हैं। Which was the previous high indicates the continuous formation of higher high. कहते हैं यहाँ कंटिन्यूसली हायर हाई बनते जा रहे हैं।
and higher low. और मार्केट नीचे आ रही है, ये नहीं है कि वहाँ टिक के बैठ रही है, पर जब नीचे आती है तो उतनी नीचे नहीं आती जितनी पहले आई हुई थी। ये देखें, जैसे इनिशियली तो काफ़ी नीचे है यहाँ लो, इसका लो यहाँ है, अगले वाले का लो इससे भी ऊपर है। तो जब आपको मार्केट में क्या दिखे बनते, हायर हाई और साथ में higher lows, then you can say that the market is in up trend. तो मार्केट वहाँ अप ट्रेंड में है, ऐसा कह सकते हैं। मार्केट से मतलब अब इंडेक्स से भी ले सकते हैं, या अगर आप स्टॉक स्पेसिफिक चेक करना चाहें कोई ट्रेंड तो स्टॉक स्पेसिफिक भी देखना चाहिए, क्योंकि कई बार इंडेक्स बहुत अच्छा चल रहा होता है बट कोई पर्टिकुलर स्टॉक या पर्टिकुलर सेक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा होता, तो वहाँ डाउन ट्रेंड हावी हो जाता है। और सुनते हैं थोड़ा। Higher high indicates that stock is making consecutive peaks than the previous high. बिल्कुल, मतलब स्टॉक अपने पिछले हाई स्तर को तोड़ता जा रहा और ऊपर जाता जा रहा। Higher low indicates bottom is higher than the previous low. This can be easily seen on the charts. तो ये इन्होंने हमें एक चार्ट भी दिखाया है निफ्टी का, तो जिसमें आप देख सकते हो कि ये उसका ओरिजिनल चार्ट है जो ये, और यहाँ थोड़ी सी लाइन लगाई गई है समझाने के लिए कि ये देखिए जी हाई पे गए, नीचे आए, फिर हाई पे गए, पिछले वाले हाई से थोड़ा ज़्यादा, फिर उसके बाद नीचे आए, पिछले वाले लो से ज़्यादा, देन ऐसी फिर ऊपर। तो ये हायर हाई और हायर लो जब होता है तो इसका मतलब होता है कि निफ्टी जड़ा है वो अपसाइड में मूव कर रहा है और ट्रेंड अप ट्रेंड है। You can see from the above chart Nifty is an up trend from April to August, वो जब का भी डाटा होगा, which is clearly visible with the orange line. तो यहाँ हम ये चीज़ हम कह सकते हैं। कहता है जब स्टॉक या स्टॉक खास तौर पे अप ट्रेंड में हो, it is advisable to trade with buy on dip, मतलब जब नीचे आया हो तो खरीदो। The optimism is that the stock may rise further, मतलब हम ऑप्टिमिस्ट होते हैं, हम कहते हैं कि और चढ़ेगा। मैं तो कहता हूँ इसको एक लाइव चार्ट के थ्रू भी देखते हैं, मतलब कि चार्ट इसमें ले आते हैं हम तो देखने की कोशिश करते हैं। देखो जी, ये मेरे पास ना निफ्टी का डाटा है, तो ये निफ्टी का डाटा है, ये हमने वीकली यहाँ पे टाइम फ्रेम सेलेक्ट किया हुआ है। तो इसमें हम थोड़ा पीछे चलते हैं टाइम में, हम्म, 2014 के आसपास हम्म, आ जाते हैं। ये देखें, ये आपका 2014 है। तो यहाँ आप देखते हैं जी मोदी जी आते हैं, तो मई में इलेक्शंस, हाँ 2014 में रिजल्ट आ गया था। तो ये एक बड़ी कैंडल भी बनी हुई है, शायद इलेक्शन वाले दिन के आसपास ही हो। अब यहाँ से ऊपर जा रहे हैं हम, ये देख रहे हैं आप। फिर उसके बाद यहाँ तक हम ऊपर ही हैं तकरीबन। फिर उसके बाद थोड़ा सा नीचे आते हैं हल्का सा, फिर उसके बाद आप ढूँढने जाएँगे और ऊपर हैं, देख रहे हैं कि नहीं।
अब अगर नीचे आ भी रहे हैं, मतलब कि यहाँ आप इसका हाई लगा सकते हो कि ये वाली कैंडल के आसपास ही हाई और लो मिलेगा आपको, तो नीचे अगर आ भी रहे हैं तो उतनी नीचे नहीं आ रहे जितना पिछली बार थे। यहाँ फिर थोड़ा और मूव किए, फिर नीचे आए, लो आप फिर देख रहे हैं कि पिछले वाले से काफ़ी ऊपर है। इसी तरह अगर आप और आगे चलते जाएंगे, मतलब कि यार देखो ये तो बहुत ईजिली आप पिक कर लोगे। ये देखो 2016 में भी इस तरह की कुछ चीज़ें आपको दिखाई देंगी कि जहाँ हम ऊपर जा रहे हैं और अगर नीचे आते भी हैं तो पिछले लेवल से वो ऊपर ही है, तो हायर हाई और हायर लो इसमें दिखाई दे रहे होंगे आपको। तो इस तरीके से बेटा ये चलता जा रहा था और काफ़ी लंबे समय से ही आप देख रहे होंगे कि अप ट्रेंड मार्केट का इस चार्ट में दिखाई दे ही रहा है, देख रहे हैं कि नहीं। फिर उसके बाद जब आप <laughs> यहाँ आते हैं तो ये जी कोरोना वायरस है, ये सारा ये वाला एरिया आपका कोरोना वायरस है, वहाँ चीज़ें ख़त्म होनी शुरू हो जाती हैं। तो इस तरीके से बेटा आप कोई भी स्टॉक स्टूक को सिलेक्ट करके ना, जिसमें आप देख सकते हैं कि ओवर दी पास्ट अगर मूवमेंट रही हो, हायर हाईज और हायर लोज बड़े ईजिली बंदा आइडेंटिफाई कर लेता होता। तो ये आपका अप ट्रेंड है। और अगर आप चाहते हैं कि थोड़े और स्टॉक स्टूक भी उठाए जाएं तो यहाँ से कुछ H D F C bank को यहाँ ले आते हैं। ये आ गया जी H D F C bank. Chart को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, इसका भी थोड़ा हिस्ट्री में चलते हैं कि भाई कैसा रहा है ये। तो ऑल यहाँ सेलेक्ट कर लिया हमने, यहाँ पे हमने अब वीकली डाटा डाल देना। अच्छे चलते हैं, ये देखिए आपको यहाँ क्लियरली काफ़ी अच्छा अप ट्रेंड दिखेगा कि ये 2018 में काफ़ी मूव किया। ये देखें ये क्लियरली ऊपर की तरफ जा रहा, और यहाँ से अगर आप देखें तो ये अप ट्रेंड की शुरुआत है। यहाँ आपका स्टॉक ऊपर जाता, लो फिर जो बनाता तो वो पिछले लो से काफ़ी ऊपर होते हैं। इस तरीके से अगर आप ट्रैक करेंगे तो आप इन सब में देख सकेंगे अप ट्रेंड हमें देखना आ जाता है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं होता ये देखना। हायर हाईज और हायर लोज वाली थ्योरी है। अगेन यहाँ पे जरा डेंट है वो आप देख ही सकते हैं, वो तो वजह आप सबको पता ही है। उसके बाद जी फिर हम डाउन ट्रेंड की भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जैसे कहते हैं जी down trend consist of totally opposite होने वाला है लोअर लोज, मतलब और और नीचे लोअर हाई, और जब कम बैक करेगा तो पिछले हाई को ब्रीच नहीं करेगा। अप ट्रेंड में क्या था, higher high lower lows, high higher lows sorry, तो यहाँ लोअर लोज हैं आपके पास और lower high. It is also called lower top and lower bottom formation in technical analysis. तो ये देखें जी यहाँ एक स्टॉक नीचे गिरा, ये गया, लो लगाया, वापस आया तो पिछले हाई तक नहीं आ पाया, देख लिया आपने। फिर दोबारा नीचे गिरा और ज़्यादा गिरा, लोअर लो, अब वापस आएगा, बिल्कुल आएगा, पर इसको ब्रीच नहीं कर पाएगा। तो ऐसे वाले चार्ट को देख के एनालिस्ट लोग कहते हैं कि स्टॉक जी अभी डाउन ट्रेंड में चला गया।
ठीक है ना जी। अब क्या होता है कि जब आप लॉन्ग टर्म ट्रेडर हैं तो आप थोड़ा लंबे समय का डाटा देखेंगे, मतलब कि जैसे आप जो आपका टोटल टाइम फ्रेम होना चाहिए वो कम से कम एक साल का तो होना चाहिए, जिसके अंदर आप वीकली मंथली जैसे भी देख रहे हैं, उससे आपको लॉन्ग टर्म ट्रेंड का पता चलेगा। बाकी जी आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो आप पिछले एक महीने का, एक हफ्ते का वहाँ से डाटा देख के भी पता लगा सकते हैं कि ट्रेंड कैसा चल रहा है। अभी अगर ऐसा चार्ट आपको अपीयर हो रहा हो ईयरली डाटा पे, मतलब आपने एक दो साल रखे हो और ऐसा चार्ट उसमें दिख रहा है, तो क्लियरली शो करता है कि स्टॉक जो है वो डाउन ट्रेंड में है। स्टॉक नीचे जाता है, ऊपर आने की कोशिश करता है, पिछले लेवल तक नहीं आ पाता कभी भी, और अगली बार जब नीचे जाता है तो पिछले लोज को भी तोड़ देता है। तो इस तरीके से आप देख पा रहे हैं। When the stock is making the lower highs and lower lows, it is considered to be in trading in a downtrend. Lower high means that the previous peak is higher than the current, जिस तरह हमने देखा। Lower low means current bottom is lower than the previous bottom, जो कि इस डायग्राम में बिल्कुल ही क्लियर है। जो अभी बॉटम आउट हुआ है वो पिछले बॉटम आउट से और भी नीचे है, आगे फिर बॉटम आउट हो रहा है तो और भी नीचे हो रहा है। भाई ये सारा आपको ध्यान में रखना होगा। अब इस पे भी एक इन्होंने चार्ट निफ्टी का भी दे रखा है, तो जिसके अंदर हम फिर देख सकते हैं कि जब वो अपने हाई पॉइंट से गिर रहा है तो यहाँ आता है, यहाँ से पिछले हाई को बीट नहीं कर पाता, लो लगाता तो और नीचे चला जाता, फिर हाई पे आता तो पिछले हाई को बीट नहीं कर पाता, लो लगाता तो इससे भी नीचे चला जाता। तो it's a clear cut down trend, ये डाउन ट्रेंड में चल रहा है। तो इस तरह के चार्ट्स को देख के ही ये एनालिस्ट लोग हमें कहते हैं ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में चला गया है जी। इस तरह की बातें सुनने को आपको अच्छे से मिलती हैं। देन उसमें उसने थोड़ा बताया हुआ कि भी ये डाटा किस पीरियड का, तो उसके सारे एनालिसिस उसने कर रखे हैं। अब कहते हैं साइडवे ट्रेंड्स। साइडवे मतलब जिसमें एक रेंज में ही तकरीबन अटक जाते हैं। When a stock trade in a range it is called sideway trend. मतलब जब आप एक रेंज पकड़ लिया आपने, जैसे आज अगर देखें तो आज भी मार्केट जड़ी है, मैं आज की बात कर रहा हूँ आठ मई की, तो मार्केट बड़ी रेंज बाउंड ही थी। बड़े स्टॉक से जिसके अंदर अब यार देखो बिजी इसलिए हो जाते हैं कि रोज के <laughs> अब क्या बताऊँ, कई बार तो दो दो घंटे फ़ोन ही आते रहते हैं कि सर कौन सा खरीदना कौन सा बेचना है। इंट्राडे में भी लोग बिजी कर लेते हैं मेरे को। आज भी बहुत लगे हुए थे लोग, तो मैंने कहा भी कि यार मैं कहा मैं इस तरह नहीं एडवाइस एडवाइस देनी, बहुत स्टॉक आज रेंज में ही थे, तो मैंने उन्हें कहा रहन दो। लास्ट मतलब कल थोड़ा ट्रेडिंग की लोगों ने तो अच्छा प्रॉफिट प्रॉफिट भी हुआ, तो आज भी वही चाह रहे थे। कल हमारी वीडियो भी तकरीबन तभी रह गई क्योंकि टाइम ही नहीं मिल पा रहा था। तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं बेटा। तो अब कई बार रेंज में फंस जाते हैं, इंट्राडे में तो हमने बहुत बार देखा है, और कई बार कई महीने के लिए भी रेंज में ही फंस जाते हैं, नीचे फिर ऊपर फिर नीचे वहीं फिर फिर ऊपर, मतलब लोअर लो हायर हाई ये वाले कॉन्सेप्ट खत्म हो जाते हैं। When a stock trend trades in a range, it is called sideway trend. In this trend, price makes higher top, lower bottom or lower top and higher top bottom formation.
Whereas it is very difficult for trader to trade in this trend. Generally accumulation and distribution happen in this range. तो ये बेटा जी साइड वे मूवमेंट्स हैं, आप ये देख रहे हैं, यहाँ तक गया, फिर यहाँ गया, फिर ऊपर रहा थोड़ा, उतना लो नहीं हुआ जितना पिछली बार था, और हाई भी कुछ खास नहीं हुआ, लो फिर नीचे चला गया, फिर हाई कंसिस्टेंट नहीं है, ऊपर ब्रेक तोड़ नहीं पा रहा, यहीं टिक रहा है, अब लो नीचे नहीं गया इससे, तो आप कह भी नहीं सकते कि ये डाउन ट्रेंड है, आप ये भी नहीं कह सकते कि अप ट्रेंड है, ये साइड वे ट्रेंड है। साइड वे ट्रेंड में हमें पता होता है कि अब मार्केट कंसोलिडेट कर रही है, कॉम्बुलेशन फेज चल रहा है। इंट्राडे में खास तौर पे जब मार्केट साइडवेज हो तो थोड़ा ध्यान से ही करें कि बहुत छोटा ही स्टॉप लॉस और बहुत छोटा ही आपका टारगेट होगा। अगर आप डेली चार्ट्स में या मिनट्स वाले चार्ट्स में ऐसा देख रहे हैं। हाँ, एक लंबे समय का निवेशक कई बार देख लेता है कि एक भारी भरकम गिरावट के बाद अब ये साइडवेज तो थोड़ी देर मार्केट में चलना ही होता है, वहाँ कम्युलेशन हो रही है, स्मार्ट मनी पैसा जिसकी बात की थी पिछली वीडियो में डाउ थ्योरी में, वो मार्केट में आ रहा है। तो इस तरह काफ़ी समय इसमें भी बीत सकता होता है ये साइडवे ट्रेंड्स में। अब टाइम फ्रेम और उनके बारे में बात हो रही है। In addition to direction, trend can be classified in terms of their time frame. Most trader consider short term trend, intermediate trend, long term. Long term trend कहता है जी जो आपको दिखाई देगा वो time frame longer than a year में अच्छा दिखेगा। इंटरमीडिएट ट्रेंड जो होगा वो वन टू थ्री मंथ्स में होगा। शॉर्ट टर्म क्या होगा, एक महीना। तो जिस अवधि के आप ट्रेडर हैं उस हिसाब से देखें। ये तो आप शॉर्ट टर्म पोजिशनल ट्रेडिंग कर रहे हैं तो फिर आप शॉर्ट टर्म ट्रेंड ही देखें। लंबे समय के निवेशक हैं तो लॉन्ग टर्म ट्रेंड को ही प्रेफर करें। It is highly probable that the different trend can coexist in different time frame. बिल्कुल, जैसे short term trend down term down trend है, लॉन्ग टर्म ट्रेंड हो सकता है अप ट्रेंड हो। या आप मोर देन अ ईयर वाले डाटा में देख रहे हैं तो आपको स्टॉक दिख रहा है जी अप ट्रेंड में। अब आप महीने का डाटा उठा के बैठे हैं, पिछले दो हफ्ते का डाटा, तो हो सकता है उसमें डाउन ट्रेंड आ जाए। Sometime for a stock price, the long-term trend could be up, while the intermediate could be sideways or short-term could be down. Any combination are possible. Trader trend traders, मतलब जो ट्रेंड के अकॉर्डिंग ट्रेड करते हैं, prefer to initiate trade only जब सारे ट्रेंड एक डायरेक्शन में हो। डाउ थ्योरी याद है, वो इंडेक्स भी कहता था सारे इकट्ठे चलने चाहिए। और अब ये ट्रेंड देख के जो ट्रेड करते हैं बेटा, अगर आपका देखो लॉन्ग टर्म ट्रेंड भी अप है, इंटरमीडिएट ट्रेंड भी अप है, शॉर्ट टर्म ट्रेंड भी अप है, तो ऑब्वियस है कि आप लॉन्ग करो, आपको जल्दी ही पैसा मिलने वाला है, समझे कि नहीं। अब अगर कंफ्यूजन सा है कि लॉन्ग टर्म में तो अप ही दिखता है, पर मैंने लंबी अवधि के लिए पैसा लगाना नहीं है, मेरे को तो जल्दी पैसा बाहर निकालना है, फिर आपका शॉर्ट टर्म ट्रेंड वहाँ डाउन में पड़ा है, वहाँ लॉन्ग करना तो नहीं बनेगा, थोड़ा आप देखेंगे, समझे कि नहीं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जी जो हमने समझ नहीं थी। अब जैसे चार्ट हमने यहाँ निफ्टी का देखा, और भी मैं कहता हूँ कि कोई यार स्टॉक स्टूक का, अच्छा एच डी एफ सी का भी आप देख चुके हैं, और भी देख लेते हैं कुछ और स्टॉक स्टूक्स के भी चार्ट जड़े हैं। कोई पिटी हुई कंपनियां ढूंढते हैं यहाँ पे, जैसे यार सुजलॉन डाल, हम्म, ये बहुत ही पिटी हुई कंपनी बेटा। मैं आपको दिखेगा कि इसका डाउन ट्रेंड काफ़ी देर से चलता आ रहा है। हम्म, तो इसको हम खोलते हैं चार्ट को। ऐसी कंपनियों से बेटा बचना, जब ट्रेडिंग ट्रूडिंग भी करनी शुरू करोगे ना, गलती से इनमें पैसे ना लगा बैठना, लुट जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। तो ये बेटा जी अगर आप देखें तो ये यहीं, यहीं दिख जाएगा आपको। ये देखो, ये जो जा रहा है ये सब डाउन ट्रेंड है। ये पूरा 2018 है तकरीबन। जैसे स्टॉक आपका लोअर हाई लोअर लो बनाते जा रहा है, देख रहे हैं कि नहीं? मतलब कि जब नीचे ही जा रहा है वैसे तो ज़्यादा, अगर ऊपर आता भी है थोड़ा बहुत तो पिछले हाइस को तो बिल्कुल नहीं तोड़ पाता। बेटा ये बहुत लंबे समय से ही ऐसा कर रहा है ये स्टॉक। ये देखिए यहाँ पे भी इसकी ज़बरदस्त पिटाई है, बहुत लोगों का पैसा इस कंपनी ने ख़राब किया है। तो इस तरह ये देखिए, ये भाई देखो हरकतें देखो जरा इनकी, 2013 से लेके 2014 तकरीबन पूरा एक, एक साल यहाँ भी 13 और 14 मतलब कि पूरा ये 13 जो है इसमें डाउन ट्रेंड में ही चला जाता है। यहाँ अगर आप देखेंगे तो फिर आपको डाउन ट्रेंड ही दिखाई देगा। और आप क्या सबूत चाहते हैं अब इसके डाउन ट्रेंड की? ये देखो बेटा, तो ये काफ़ी लंबे समय से बुरा हाल है इनका, बहुत ज़्यादा बुरा हाल है। लास्ट वन मंथ का डाटा अगर आप देखना चाहें, यहाँ मैं टाइम फ्रेम को थोड़ा ठीक कर दूँ यहाँ पे, तो इस तरह का कुछ डाटा दिख रहा है लास्ट वन मंथ में। बहुत ही अजीब अजीब तरह के चार्ट स्टॉक के बनते हैं। तो ऐसे वाले स्टॉक से हमेशा रिक्वेस्ट यही रहती है जी दूर रहना चाहिए कि ये अच्छे शेयर्स नहीं हैं, आप इनमें काफ़ी पैसा पूसा अपना गंवा सकते हैं। देखो रिवर्स डॉजी पता नहीं क्या क्या यहाँ बन रहा है, तो <laughs> मारूबोजू भी देखो रेड रेड वाली कैसी कैसी बन रही है। तो बहुत इंटरेस्टिंग होता है सारा। तो होपफुली आपको ट्रेंड के बारे में कुछ नॉलेज इसमें मिली होगी। ठीक है जी, अगली वीडियो में मिलते हैं, अभी के लिए इतना ही। ओके जी, बाय बाय।